कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं चार बजे की चार बड़ी खबरें। तो शुरुआत करते हैं पहली खबर से। उत्तर प्रदेश में लखनऊ के बाद Kanpur को मेट्रो की सौगात मिल गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज यानी 28 दिसंबर 2021 को Kanpur Metro का लोकार्पण किया, मेट्रो को हरी झंडी दिखाई और रवाना किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ मेट्रो में बैठकर सफर भी किया और इस मेट्रो ट्रेन का निरीक्षण किया। Kanpur Metro आधुनिक अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी से लैस है। Kanpur Metro के पहले सेक्शन में 9 किलोमीटर लंबे रूट पर ये मेट्रो चलेगी। पहले चरण में आईआईटी Kanpur से मोती झील तक 9 स्टेशनों के बीच मेट्रो ट्रेन दौड़ेगी। इसके एक दिन बाद यानी 29 दिसंबर 2021 से 6 जोड़ी मेट्रो ट्रेन Kanpur से इस रूट पर रफ्तार भरेगी। और Kanpur से संवाददाता इस खबर पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं रिजवान आलम। रिजवान, जो बड़ी सौगात आज मिली है, इसके बाद जनता का क्या कहना है?
जनता का कहना है कि मोदी जी का दीक्षांत समारोह में बहुत अच्छा हुआ। दीक्षांत समारोह को देखते हुए आईआईटी में दीक्षांत समारोह हुआ, उसके बाद उन्होंने मेट्रो, मेट्रो परियोजना का लोकार्पण किया। उसके बाद उन्होंने मेट्रो पे, मेट्रो पे घूमते हुए जनता को संबोधित करके मेट्रो पे घूमा, जनता को संबोधित किया। हेलो
जी।
उसके बाद जनता को संबोधित कर, जनता को संबोधित उनकी बहुत सारी परियोजनाओं का उन्होंने अपने परियोजनाओं के बारे में बताया।
जी, तो जिस तरह से ये बड़ी सौगात दी गई है, ये कहाँ से कहाँ तक के लिए रूट है और कौन-कौन सी, अ, जो टिकट है वो कितनी कम रेट में है?
हेलो
रिजवान, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
जी मैम बताएं।
जी, तो जिस तरह से आज मेट्रो का जो शुरुआत हुई है उसके बाद Kanpur वासियों का क्या कहना है, वो कितने उत्साहित दिखे?
Kanpur साहब, Kanpur अपना मेट्रो, मेट्रो सिटी Kanpur में आ गया, जिसको लेकर लोगों में काफी उत्साह है। लोगों ने बताया कि वो काफी बेहद खुश है, एक मेट्रो सिटी में हमारा भी नाम होगा। मोदी जी की इस, मोदी जी की इस बड़ी सौगात से लोग बहुत खुश हैं।
जी
बच्चों और बड़ों में काफी उत्साह नजर आ रहा है। लोगों ने और कुछ बच्चों ने भी इस, इस पे पहले बैठकर इस पे आईआईटी से लेकर मोती झील तक का सफर तय किया।
जी, तो पहले दिन कितने यात्री दिखे?
पहले दिन यात्रियों का नहीं, पहले दिन कुछ बच्चों को लेकर, कुछ बच्चों को लेकर किया गया था। यात्रियों का, यात्रियों का थर्टी, थर्टीन दिसंबर से यात्रियों के लिए आवागमन के लिए उन्होंने हरी झंडी दिखा दिया।
जी, तो अपने संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने और क्या कुछ कहा?
संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री, संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री जी ने नई नई योजनाओं का लोकार्पण किया और संबोधन कर ये बताया, लोगों को जागरूक करने के बारे में बताया, कोरोना, कोरोना से लेकर सतर्कता, सतर्कता बरतने के बारे में बताया और हजारों परियोजनाओं का लोकार्पण किया।
जी। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता रिजवान जुड़े थे Kanpur से।
तो नौ स्टेशनों के बीच अब ये मेट्रो दौड़ेगी। Kanpur वासियों को बड़ी सौगात मिली है, क्योंकि जो ट्रैफिक की परेशानी से लोगों को जूझना पड़ता था, काफी देर लगती थी लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुँचने में, तो अब उसमें ज्यादा देर नहीं लगेगी और अब समय की तो बचत होगी, साथ ही पॉल्यूशन भी कम होने की संभावना जताई जा रही है। बड़ी सौगात मिली है क्योंकि Kanpur भी अब एक मेट्रो सिटी बन गया है। वहीं रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। Kanpur Metro प्रोजेक्ट के पहले चरण का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज तोहफा दिया है, लेकिन इससे पहले ही ट्विटर पर हलचल दिखाई दी। समाजवादी पार्टी ने Kanpur Metro को उनकी सरकार का प्रोजेक्ट बताया है, जिस पर BJP नेता ने राज्य के पूर्व सीएम AkhileshYadav पर तंज कसा। दरअसल समाजवादी पार्टी की तरफ से एक ट्वीट किया गया है। इस ट्वीट में AkhileshYadav की एक तस्वीर शेयर की गई है। ये बताया गया है कि AkhileshYadav ने Kanpur Metro का शिलान्यास किया था। सपा ने अपने ट्वीट में सिर्फ इतना लिखा कि सपा का काम जनता के नाम। तो सपा ने अपने ट्वीट में सिर्फ इतना लिखा, सपा का काम जनता के नाम। Kanpur Metro समाजवादी पार्टी की तरफ से जो तस्वीर शेयर की गई उसमें AkhileshYadav को Kanpur Metro का शिलान्यास करते हुए दिखाया गया है। इस तस्वीर में उनके साथ BJP नेता वेंकैया नायडू और मुरली मनोहर जोशी भी दिखाई दे रहे हैं, जिसके बाद समाजवादी पार्टी के इस ट्वीट पर BJP प्रवक्ता ShejazadaPoonawala ने AkhileshYadav पर तंज कसा है। उन्होंने ताजमहल, वर्ल्ड कप 2011, वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तिरासी की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, केवल Kanpur Metro क्यों, इसका भी क्रेडिट आप लीजिए। और इस खबर में हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, जिस तरह से ये ट्वीट किया गया है और अब Kanpur Metro को लेकर इस तरह के बयान सामने आ रहे हैं, जहां सपा की तरफ से कहा जा रहा है ये क्रेडिट लिया जा रहा है और वहीं BJP भी इस पे हमलावर नजर आ रही है, क्या कहेंगे?
तरह से <clears throat> उत्तर प्रदेश में काम किए जा रहे हैं और लगातार ये देखा जा रहा है, जब भी कोई काम होता है तो उसमें AkhileshYadav बोलते हैं कि ये काम हमारे द्वारा किया गया है, चाहे बार पूर्वांचल एक्सप्रेस की बात हो, चाहे कुशीनगर एयरपोर्ट की बात हो, और अब जिस तरह से Kanpur Metro पे जिस तरह से बवाल चल रहा है, ट्विटर बार शुरू हो गई है, तो बड़ी जो ये सबसे बड़ा मामला ये है कि जिस तरह से ट्विटर बार होता है उससे आम पब्लिक को भी एक संदेश देना चाहते हैं AkhileshYadav कि देखिए सपा का काम था, आम जनता के नाम था, और वहीं BJP के उस समय जो अब वेंकैया नायडू और मुरली मनोहर जोशी उस समय सांसद थे, Kanpur से, उनका भी इसमें फोटो लगी हुई थी, इनकी फोटो जारी हुई है इस ट्विटर में। तो उनका कहना यह है कि जो सपा के काम थे, जो जिन जिन का सपा ने शिलान्यास किया था, उन सारे कामों को BJP अपने नाम से आज उद्घाटन कर रही है और अपना नाम बता रही है। वहीं BJP के जो आपके प्रवक्ता है ShejazadaPoonawala, उन्होंने इसका जवाब देते हुए कहा है कि एक उन्होंने तस्वीर जारी की, उन्होंने कहा है कि ताज, अगर आपका ये काम भी आप अपना मानते हैं तो फिर ताजमहल 2011 वर्ल्ड कप उन्नीस सौ तिरासी का जो वर्ल्ड कप है वो भी अपने नाम से ही क्रेडिट कर लीजिए, उसको भी क्रेडिट ले लीजिए। तो ट्विटर बारे प्रकार से सपा और भाजपा में छिड़ गई है और पहला मामला नहीं है, इसके पहले भी जो भी बड़े कार्यक्रम हुए हैं, बड़े लोकार्पण हुए हैं, सपा का स्पष्ट तौर पर कहना है कि AkhileshYadav ने ही इनका शिलान्यास किया था और BJP उनके कामों का फीता काटकर अपना नाम रोशन कर रही है।
तो गौरव, सबसे बड़ा सवाल ये उत्पन्न होता है कि आखिर क्रेडिट जाना किसको चाहिए, जिसने शिलान्यास किया, जिसने शुरुआत करी, जिसका आइडिया था या फिर जिसने पूरा किया है?
देखिए, योजनाएँ बनती रहती हैं, गवर्नमेंट आती है और गवर्नमेंट उस चीज़ को एक योजना के बाद तरी-, तरीके से लेके आती है। अगर हम मेट्रो की बात करें तो निश्चित रूप से AkhileshYadav ने इसकी शुरुआत लखनऊ एमआरसी से की थी, लखनऊ मेट्रो से शुरुआत की थी। उसके बाद लगातार मेट्रो चलती जा रही है, उनके चरण बढ़ते जा रहे हैं और अब जिस तरह से Kanpur में मेट्रो शुरू हुई है, मैं आपको बता दूं कि BJP सरकार में बिल्कुल तय समय के अंदर अंदर मेट्रो शुरू की गई है, बहुत बड़ी उपलब्धि है। और जिस तरह से कोई भी सरकार आती है वो अपनी एक योजना बनाती है और उस योजना को रोडमैप देती है, पर जो भी गवर्नमेंट दूसरी आती है, अगर वो योजना बेहतर पाई जाती है, जनता के लिए पाई जाती है, तो उस पर काम करती है, उसको बनाती है। पर यहाँ पर किसी का क्रेडिट या लेने या नहीं लेने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो भी सरकार उसको पूरा करती है, तय समय में पूरा करती है और जनता के लिए समय से पहले खोल लेती है, निश्चित रूप से क्रेडिट उसी को मिलना चाहिए। पर यहाँ पर अलग ही मामला है, क्योंकि राजनीति है और चुनाव है, इसलिए जो काम है उसको अपना अपना नाम दिया जा रहा है। सपा कह रही है मेरे काम का फीता काट रहे हैं और BJP कह रही है अगर सारे काम आपके हैं तो पुराने काम भी, वर्ल्ड कप भी ले लीजिए, ताजमहल भी ले ले लीजिए और जो तिरासी का वर्ल्ड कप है उसका क्रेडिट भी सपा पार्टी ले सकती है।
जी जी, मीम तो बनाए जा रहे हैं, लेकिन जिस तरह से गौरव समय सीमा एक जो तय करी गई थी कि 2022 चुनाव से पहले ही सौगात दी जाएगी, उसे पूरा भी किया गया है, तो क्या कहेंगे इस पे?
देखिए, बिल्कुल BJP ने पहले कहा था, जब Kanpur Metro की शुरुआत हुई थी उन्होंने कहा था कि अगले साल शुरू होने वाली थी। मैं आपको बता दूं कि 15 जनवरी के लगभग उम्मीद की थी कि ये शुरू की जाएगी, पर इसके पहले ही तय जो अवधि है उसके पहले ही शुरू कर दी गई है। 28 दिसंबर यानी 28 दिसंबर की शुरुआत कर दी गई है और लगभग लगभग एक महीने पहले इसको माना जा सकता है, तो बड़ी उपलब्धि है। और जन, Kanpur की जनता के लिए खासतौर से 30 किलोमीटर का ये मेट्रो रूट रहेगा, जो कि आईआईटी से लेके आपका जो मोती झील है वहाँ तक रहेगा और बड़ी यानी संख्या में लोग इससे लाभान्वित हो सकेंगे, क्योंकि हमेशा देखा गया है कि उत्तर प्रदेश की जो औद्योगिक राजधानी है Kanpur है और वहाँ पर जाम अमूमन पाया जाता है, तो जाम के चलते जो मेट्रो शुरू हो रही है इससे निश्चित रूप से Kanpur वासियों के लिए बहुत बड़ी राहत मिल सकेगी।
जी गौरव, अगर बात करें सुविधा की और अत्याधुनिक मेट्रो बताई जा रही है, किस तरह की सुविधाएं मिलेंगी जनता को इस मेट्रो में?
देखिए, मेट्रो में अलग अलग व्यवस्था बनाई गई है, एक रैपिड सिस्टम भी लाया गया है, इसके अलावा नीचे से भी गई है, ऊपर अंडरग्राउंड भी है, ऊपर से भी गई है। इसके अलावा तमाम ऐसी जो खूबियाँ हैं जो एलएमआरसी में नहीं थी वो यहाँ खूबियाँ दी गई हैं, ट्रैकिंग सिस्टम दिया गया है और जो गेट है वो दोनों तरफ से चल सकेंगे। इसके अलावा जो तमाम चीज़ें ऐसी हैं जो कि धीरे धीरे नई नई तकनीकी, जो एडवांस तकनीकी है जो कि मेट्रो में आ रही है, उन सारी तकनीकी का उसमें उपयोग किया गया है और निश्चित रूप से कोई बेहतर मेट्रो यहाँ पर साबित होगी।
जी, अगर बात करें किराए की तो किराया बाकी जो टैक्सी है और जो ऑटो होते हैं उनसे कितना कम रहेगा?
देखिए, मेट्रो का किराया, मैं अगर किराए की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहता, पर सबसे बड़ी बात है कि मेट्रो में जो साधन होता है उससे समय बचता है और आप भीड़ भाड़ से बच सकते हैं। खासतौर से जिस तरह इस समय कोविड के मामले आ रहे हैं, ओमिक्रॉन के लगातार मामले बढ़ रहे हैं, तो निश्चित रूप से मेट्रो एक राहत बड़ी प्रणाली साबित होगी, क्योंकि अगर मेट्रो में आप जाएंगे तो निश्चित रूप से आपको भीड़ भाड़ में नहीं जाना पड़ेगा और तमाम ऐसी जगहों पर आपको जाने से बच सकेंगे जहाँ पर भीड़ भाड़ हो, तो निश्चित रूप से मेट्रो बड़ी बड़ी राहत देगी। और अगर किराए की बात करें, किराया बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता है। सबसे बड़ी बात है यहाँ समय व्यवस्था है और आप सुकून से और आनंदपूर्वक और बिल्कुल अवरोधक पूर्वक कोई जाम आपको नहीं मिलेगा, कोई समय आपका नहीं ज़्यादा खराब होगा और किसी बड़ी समस्या में आप नहीं फंसेंगे अगर आप मेट्रो से सफ़र करते हैं।
जी। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे। तो सीधे तौर पर अब मीम बनने शुरू हो चुके हैं, जिस तरह से हर बार कोशिश करती है सपा कि क्रेडिट दिया जाए सपा को, जितने भी शिलान्यास किए गए हैं शिलान्यास का क्रेडिट लेने के लिए ही इस तरह के काम किए जाते हैं और अब इसमें मीम भी बनने लगा है। रुक करते अगली खबर की तरफ। उत्तर प्रदेश के उन्नाव में चुनावी सभा को संबोधित करते हुए वोटरों को लुभाने के लिए AkhileshYadav ने कई ऐलान किए। उन्नाव के जीआईसी मैदान में AkhileshYadav ने कहा कि अगर समाजवादी पार्टी की सरकार बनती है तो Kanpur से उन्नाव तक मेट्रो चलेगी। उन्होंने वादा किया कि समाजवादी पार्टी की सरकार में सांड के हमले से जिन लोगों की मौत हुई है या फिर उन्हें पांच लाख का राशि दी जाएगी और वही साइकिल दुर्घटना में मारे गए लोगों को भी पांच लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। AkhileshYadav ने कहा कि एक और भविष्यवाणी सुन लीजिए कि 2022 में समाजवादी की सरकार बनने जा रही है। उन्नाव से इनकलाब होगा और 22 में बदलाव होगा। पीयूष जैन पर छापेमारी को लेकर भी BJP ने अखिलेश ने निशाना साधा और कहा कि BJP ने अपने ही कारोबारी पर छापा मार किया है। उन्होंने कहा कि पुष्पराज जैन के यहाँ छापा मारना चाहते थे, लेकिन पीयूष जैन के यहाँ छापा मार दिया। और इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता चैतन्य त्रिपाठी जुड़ चुके हैं उन्नाव से। चैतन्य, क्या कुछ कहा है आज AkhileshYadav ने अपने संबोधन के दौरान?
AkhileshYadav का चुनावी रथ जो है आज उन्नाव पहुंचा और AkhileshYadav जो कि पूर्व मुख्यमंत्री समाजवादी पार्टी के, उन्होंने आज जनता को संबोधित किया और उन्होंने कई मुद्दों पे सवाल, कई मुद्दों पे उन्होंने जो है बयान दिए हैं। उन्होंने भाजपा को लेकर तंज भी कसा है कि ये जो भी शिलान्यास हो रहे हैं वो समाजवादी पार्टी के कार्यकाल के हैं और जो भी आज की डेट में शिलान्यास कर रही है केवल भाजपा अपना नाम जो है वो सिर्फ अब शामिल कर रही है और केवल तारीफ बटोर रही है, जबकि ये कार्यकाल जो भी रहा समाजवादी के कार्यकाल में हुआ जो भी कार्य हुए हैं। और उसके बाद उन्होंने कहीं ना कहीं कोरोना को लेके भी जो है उन्होंने कई बातें जो है जनसंबोधन में कही है कि कोरोना काल में जो जितनी भी लगातार ये जो मौत हुई है कहीं ना कहीं इसकी जिम्मेदार भाजपा है।
जी।
जी।
जी, जिस तरह से पांच लाख के मुआवजे की बात कही है कि सांड की दुर्घटना से या फिर साइकिल दुर्घटना में अगर मौत होती है तो पांच लाख का मुआवजा दिया जाएगा, इसके पीछे क्या वजह नजर आ रही है?
अब ये एक कहीं ना कहीं जनता को लुभाने वाली बात सामने आ रही है कि अगर पांच लाख की मुआवजे की बात ही थी तो कहीं ना कहीं AkhileshYadav को अपनी सरकार में ही अगर इन सब चीजों को तय कर लेना चाहिए था मुआवजे वाली बात को, लेकिन कहीं ना कहीं अब जब आखिरी समय है और चुनावी बिगुल बजने को बिल्कुल तैयार है, तब AkhileshYadav ने पांच लाख रुपए देने वाली बात कही है, जो कि कहीं ना कहीं लोगों को, जनता को लुभाने का प्रयास किया जा रहा है। जी।
जी चैतन्य, जिस तरह से पीयूष जैन के मामले पर भी AkhileshYadav ने कहा कि अपने ही नेता पर, अपने ही आदमी पर छापेमारी करवाई है और अब पीयूष जैन को अपनी पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं बता रहे अखिलेश, क्या कहेंगे इस पे?
AkhileshYadav ने तंज कसा है, कहीं ना कहीं इसे भी, ये भी एक तंज है और इसको तंज ही माना जाएगा, क्योंकि भाजपा सरकार से उन्होंने इस पूरे मामले को जोड़ा है और कहीं ना कहीं केंद्रीय गृह राज्य मंत्री वाले मामले को भी जोड़ रहे हैं AkhileshYadav. कहीं ये लगातार एक निशाना साधना, भाजपा पे निशाना साधने का प्रयास किया जा रहा है और उन्होंने बताया भी करीब जो सवा तीन सौ करोड़ का लेकर जो भी सोना को लेकर सोना सोना और स्वर्ण वाली बात सामने आई है और वो कहीं ना कहीं जो है भाजपा को, को ही जो है टारगेट कर रही है, भाजपा सरकार को ही निशाने में लेने का प्रयास कर रही है समाजवादी पार्टी।
जी।
जी।
जी चैतन्य, हम ये भी जानना चाहेंगे कि पुष्पराज जैन और पीयूष जैन के बीच में संबंध क्या है?
पुष्पराज जैन और पीयूष जैन के संबंधों को लगातार समाजवादी पार्टी आ, साथ में जोड़ने का प्रयास कर रही है, लेकिन अगर बात की जाए धरातली हकीकत की तो कहीं ना कहीं समा, भारतीय जनता पार्टी ना उसके साथ में होने की बात कर रही है और भाजपा, भारतीय जनता पार्टी का साफ तौर पे कहना है कि जो भी चीजें हैं वो चुनावी सियासत को गरमाने का प्रयास किया जा रहा है।
जी, तो अखिलेश ने ये बात तो साफ कर दी है कि अपने आदमी पे छापा पड़वाया है BJP ने, यानी कि पीयूष जैन को उनका आदमी बताया BJP का, और वहीं पुष्पराज जैन को बताया है कि अखिलेश के आदमी थे, उनके ऊपर छापेमारी करवाना चाहते थे। जो बड़ा पैसा मिला है, इतना ज्यादा पैसा निकल के सामने आ रहा है, उस पर क्या कहेंगे?
जो कहीं ना कहीं ये जो पैसा निकल के सामने आया है इसमें भारतीय जनता पार्टी का पक्ष साफ है कि जो भी भारतीय जनता पार्टी लगातार कह रही है कि जो भी दोषी होगी उन पर कार्रवाई की जाएगी और ये अभी जांच का विषय भी है और इसमें जो भी चीजें छापेमारी में आई है उसमें जांचोपरांत जो भी कुछ तथ्य सामने आएंगे उसी के आधार पर तो कार्रवाई तय की जाएगी।
जी। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता चैतन्य जुड़े थे।
प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की चाबी पर पेच फंसता नजर आ रहा है। चुनाव आयोग ने प्रगतिशील चुनाव चिन्ह पर अब जब्त कर लिया है। जहां प्रगतिशील पार्टी के चुनाव चिन्ह चाबी को जब्त कर लिया गया था, तो वहीं शिवपाल की चाबी को चुनाव आयोग ने हरियाणा जननायक जनता दल को आवंटित कर दिया है। जिसके बाद 15 दिन पहले शिवपाल की प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की तरफ से दूसरे चुनाव चिन्ह के लिए आवेदन किया गया था। वहीं अब चुनाव आयोग ने शिवपाल की प्रसपा को नया चिन्ह स्टूल अलॉट किया है, लेकिन साइकिल के निशान पर शिवपाल के चुनाव लड़ने की अटकलें तेज हो गई हैं। ऐसा माना जा रहा है कि सपा के साथ गठबंधन करने के बाद अब प्रसपा चाबी जिस तरह से अब जब्त हो चुकी है, चाबी उनके पास नहीं है, नया चुनाव चिन्ह स्टूल है, तो उससे ना लड़के सपा के चुनाव चिन्ह यानी साइकिल के साथ लड़ सकते हैं चुनाव। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन कुमार जुड़ चुके हैं। नितिन, क्या वजह रही जो चाबी हटाकर स्टूल लेना पड़ा?
देखिए, वजह इनकी नहीं रही, वजह चुनाव आयोग की रही शिखा सबसे पहले तो, क्योंकि पहले 2019 का लोकसभा चुनाव अगर हम देखें तो चाबी के निशान पर शिवपाल सिंह यादव ने अपनी पार्टी के प्रत्याशियों को लड़ाया था, लेकिन उसके बाद हरियाणा चुनाव के दौरान हरियाणा की जो जन नायक जनता दल है उसे चुनाव आयोग ने इस चुनाव चिन्ह को दे दिया था और शिवपाल सिंह यादव से इस चुनाव चिन्ह को छीन लिया गया था, चाबी।
जी। जी।
उसके बाद 2022 का विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश में होना है, तो ऐसे में शिवपाल सिंह यादव ने नए चुनाव चिन्ह के लिए आवेदन किया था कि उनकी पार्टी को नया चुनाव चिन्ह दिया जाए और उसके बाद आज उन्हें नया चुनाव चिन्ह मिला है। हालांकि कुछ दिनों पहले शिवपाल सिंह यादव ने ये उम्मीद जताई थी कि उन्हें चाबी वापस मिल जाएगी, लेकिन आज नया चुनाव चिन्ह मिला है उन्हें स्टूल।
जी।
इसके बीच सबसे अहम बात यह है कि समाजवादी पार्टी से प्रसपा के गठबंधन हो चुका है, तो प्रसपा के ज़्यादातर प्रत्याशी ये सोच रहे थे कि अगर चुनाव चिन्ह नहीं मिलता है तो वो सपा के चुनाव चिन्ह यानी साइकिल पर चुनाव लड़ेंगे, और ऐसे में शिवपाल सिंह यादव अब किस चुनाव चिन्ह से चुनाव लड़ेंगे ये भी देखना अहम है, क्योंकि प्रत्याशियों को तो कहीं ना कहीं मनाया भी जा सकता है गठबंधन के दौरान, लेकिन शिवपाल सिंह यादव किस चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ेंगे ये सबसे अहम बात है, क्योंकि अगर वो समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ते हैं साइकिल पर और आगे चल के उन्हें किसी बात से नाराजगी होती है या कुछ खटपट होती है तो AkhileshYadav उनकी सदस्यता तक रद्द करवा सकते हैं, क्योंकि वो सपा के विधायक रहेंगे।
जी। जी। बिल्कुल।
तो ऐसे में अब ये समस्या है शिवपाल सिंह यादव के सामने कि आखिर वो किस चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ने वाले हैं, और चुनाव आयोग ने आ, स्टूल जो चुनाव चिन्ह है वो शिवपाल सिंह यादव को अब दिया है, तो ये भी देखना अहम होगा कि क्या शिवपाल सिंह यादव की तरफ से जो प्रत्याशी उतारे जाते हैं गठबंधन के तौर पर भी, क्या स्टूल पर ही चुनाव लड़ेंगे या फिर साइकिल के चुनाव चुनाव साइकिल के निशान पर चुनाव चिन्ह लड़े, चुनाव लड़ेंगे वो।
जी। जी। जी नितिन, जिस तरह से चुनाव चिन्ह बदल गया है, इसका चुनाव पे कितना असर पड़ सकता है?
देखिए, शिवपाल सिंह यादव की राजनीति और प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की राजनीति पर काफी असर पड़ेगा, क्योंकि पहले लोग चाबी के निशान से प्रगतिशील समाजवादी पार्टी को और शिवपाल सिंह यादव को जानते थे, लेकिन उसके बाद चुनाव चिन्ह बदल गया। दूसरी चीज, गठबंधन होने के बाद आज जो सीटें मिल रही थी प्रसपा को, वो कहीं ना कहीं उम्मीद उनको थी कि अगर चुनाव चिन्ह नहीं मिलता है तो हम साइकिल के चुनाव चिन्ह पर चुनाव लड़ेंगे। तो ये भी एक रणनीति हो सकती है कि अगर हमें वापस चाबी नहीं मिला तो जितने भी प्रसपा के प्रत्याशी गठबंधन के दौरान उतारे जाएंगे वो सब साइकिल के चुनाव पर लड़ें।
जी।
तो ये हो सकता है कि प्रत्याशी को लड़ाया जा सकता है, लेकिन शिवपाल सिंह यादव किस चुनाव चिन्ह पर लड़ेंगे ये अभी भी संशय बना हुआ है, क्योंकि कहा यही जा रहा है कि अगर शिवपाल सिंह यादव अपने चुनाव चिन्ह यानी स्टूल पर लड़ते हैं, अपनी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर लड़ते हैं, तो ऐसा ना हो कि आगे चल के AkhileshYadav और शिवपाल सिंह यादव में मतभेद हो जाएं और मतभेद इतने बढ़ जाएं कि उनकी सदस्यता तक रद्द करवाई जा सकती है अगर वो शिवपाल अगर वो साइकिल के निशान पर चुनाव लड़ते हैं। तो कुल मिलाकर ये प्रगतिशील समाजवादी पार्टी और अखिलेश और शिवपाल सिंह यादव की राजनीति पर बहुत बड़ा समस्या का चिन्ह है, क्योंकि स्टूल चिन्ह मिल तो गया है लेकिन शिवपाल सिंह यादव किस चिन्ह से चुनाव लड़ेंगे ये देखना अहम होगा।
जी। जी। नितिन, क्या कोई ऐसी संभावना है कि अभी भी चाबी चुनाव चिन्ह मिल सकती है शिवपाल को?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आ, किसी भी तरह से ये चुनाव चिन्ह अब बदला नहीं जाएगा, क्योंकि चुनाव आयोग ने इस चुनाव चिन्ह को दिया है, स्टूल को, शिवपाल सिंह यादव को और प्रसपा को, तो ये चुनाव चिन्ह अब बदला तो नहीं जाएगा शिखा।
जी।
अब इसी चुनाव चिन्ह पर 2022 का विधानसभा चुनाव जो है वो प्रसपा को लड़ना पड़ेगा, शिवपाल सिंह यादव को लड़ना पड़ेगा।
जी।
लेकिन हाँ, चुनाव चिन्ह सबसे बड़ी समस्या इस वक्त प्रसपा के लिए नहीं है। सबसे बड़ी समस्या प्रसपा के लिए ये है कि शिवपाल सिंह यादव किस चुनाव चिन्ह पर लड़ेंगे और उनके जो बाकी के प्रत्याशी हैं, क्योंकि प्रत्याशी भी चाह रहे थे कि अगर गठबंधन हो गया है तो हम साइकिल के चुनाव चिन्ह पर लड़ें।
जी।
तो ये भी देखना होगा कि क्या शिवपाल सिंह यादव उन्हें अपने चुनाव चिन्ह पर लड़ाते हैं या फिर नए चुनाव चिन्ह होने की वजह से साइकिल पर ही सबको लड़ाते हैं, ये भी देखना अहम होगा।
जी।
और खुद किस चुनाव चिन्ह से वो लड़ते हैं, किस सीट से लड़ते हैं, ये ये सारी जो बातें हैं इनका खुलासा भी आने वाले दिनों में होगा। लेकिन फिलहाल सबसे अहम बात यही है कि नया चुनाव चिन्ह मिला है प्रसपा को और अब ये चुनाव चिन्ह बदला भी नहीं जाएगा शिखा। इसी चुनाव चिन्ह पर प्रसपा को आगे की राजनीति जो है वो करनी पड़ेगी 2022 की।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन कुमार जुड़े थे। चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।